Hello friends, sona's creativity channel में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करेंगे फ्रेंड्स बहुत ही प्यारा सा गेट पर्दे का डिज़ाइन, जो कि देखिए हमने इतना बना करके इसको कंप्लीट भी कर लिया है, ठीक है। चलिए फिर देख लेते हैं कैसा गेट पर्दे का डिज़ाइन है और किस तरीके से इसको बना करके हम कंप्लीट कर। तुरंत पट्टी डिज़ाइन आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन है, देख सकते हैं यहाँ पे स्वास्तिक बना हुआ है और यहाँ पे शुभ लाभ यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे इसको लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको बना करके डिज़ाइन चाहिए होगी तो कमेंट ज़रूर करिएगा, तो फिर मैं इसको बनाना भी बता दूंगी, ठीक है।
तुरंत पट्टी इजली कंप्लीट कर
तो देख सकते हैं इस तरीके के टूरन पट्टी है, बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन है ये, और टू कलर में बनाया, देखिए ब्लू और वाइट में बहुत प्यारा लग रहा है, और ग्रीन कलर से इसकी आउटलाइनिंग कर दी गई है, ठीक है। फिलहाल अब इसको साइड करते हैं और देख लेते हैं इसका। ये देखिए हमने पफ वाली डिज़ाइन बना करके कंप्लीट करनी है, और ये देखिए इसकी पंखुड़ी के लिए यहाँ पे फ्लावर बनाने हैं एक एक, तो यहाँ पे हमने इस तरीके से इसको बना करके कंप्लीट किया है, देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से, ठीक है। जैसा कि हम आपको दिखा दें, ये देखिए जैसे हमने इसको बनाया है यहाँ पे फ्लावर, यहाँ पे बनाया है ना एक फ्लावर, फिर यहाँ पे पंखुड़ी एक, फिर यहाँ पे वन फ्लावर, यहाँ पंखुड़ी, यहाँ पे एक फ्लावर, इसी तरीके से करते हुए ना इसको पूरा कवर करना है, ठीक है। और इसको राउंड शेप में बनाना है फ्रेंड्स। तो चलिए फिर देख लेते हैं। तुरंत पट्टी को इस तरीके से रखेंगे, ठीक है। और सबसे पहले जो सबसे छोटा है ना उसको इस तरीके से रखेंगे, देखिए इस तरीके से लटकाते हुए टू पार्ट्स में बना सकते हैं आप, इसको अच्छा लगे उतना आप बना लीजिएगा इस तरीके से।
जितना आपको थ्री पार्ट में
फिर इससे थोड़ा सा बड़ा उसे रखना है, ठीक है। फिर उससे थोड़ा सा बड़ा इस तरीके से करते हुए इसको हमें बनाना है। पफ वाली डिज़ाइन है, बहुत ही ईजी है, बहुत जल्दी बन जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। और वूल भी कम ही लगेगा, उतना ज़्यादा वूल इसमें नहीं लगेगा क्योंकि झालर इसमें हमको बनानी नहीं है। देखिए इस तरीके से थोड़ी थोड़ी दूरी पे अब यहाँ पे ये वाला स्टिच करेंगे, थोड़ा सा इससे बड़ा, फिर एक और लेंगे। तो इस तरीके से ना सीरियल वाइज हमको इसको बनाते हुए जाना है। ये देखिए इस तरीके से सारे फ्लावर्स भी स्टिच करने हैं, ठीक है। शायद आपको दिख नहीं रहा होगा, ये देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से इसे बनाना है फ्रेंड्स, देख सकते हैं बहुत ही ईजी है, बहुत ही। देखिए फर्स्ट है, फिर ये सेकंड है, फिर ये थर्ड है, फिर फोर्थ, इसी तरीके से बाकी सब में इस तरीके से फ्लावर्स को स्टिच करना है। तो इसी तरीके से बना के कंप्लीट करेंगे। चलिए फिर देख लेते हैं, एक और है इसका, ये भी है और लॉन्ग है, उससे बड़ा है थोड़ा, इसको भी इस तरीके से, इस तरीके से देखिए स्टिच करेंगे, देख सकते हैं आप लोग।
ठीक है, देख सकते हैं।
तो इस तरीके से पूरा हमें फाइनली बना करके कंप्लीट करना है। टू पार्ट्स बना लीजिए, फिर थ्री पार्ट्स या फिर फोर पार्ट्स, तो और छोटे-छोटे बनेंगे और बड़े बनाने हैं तो पफ ज़्यादा लेना पड़ेगा, जिससे कि हम बड़ा बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको भी फिलहाल अभी साइड करते हैं, चलिए अभी साइड करते हैं, फिर देख लेते हैं किस तरीके से इसको हम बना करके कंप्लीट करेंगे, ठीक है।
फ़िलहाल इसको
तो चलिए पहले पफ बना लेते हैं, फिर उसके बाद से आपको ये भी बनाना बता देंगे। तो बहुत ही ईजी है फ्रेंड्स, कमेंट करिएगा। तो स्टार्टिंग से आपको मैं बता दूँ कंप्लीट कर लिया है।
वरना मैंने इतना दूँगी।
सेम वही प्रोसेस है, पफ बनेंगे और पंखुड़ियाँ बनेंगी, चाहे आप छोटा बनाइए या फिर बड़ा बनाइए, तो जिस तरीके से भी आपको बनाना है बना सकते हैं। तो अभी हम इसको कंप्लीट करेंगे थोड़ा सा, फिर आपको बताएंगे। चलिए फिर पफ बनाना देख लेते हैं। देखिए इस तरीके से हमने पफ सिंपल सिंपल से बनाने हैं। ये देखिए एक पफ हमने यहाँ पे बना के कंप्लीट किया ना, one two three four five six seven eight nine, one two three four five six seven eight nine, यानी कि स्टार्टिंग नेक्स्ट वाला पार्ट।
ये भी पफ है।
फिर उसके बाद से देखिए one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen, ठीक है। फिर ये देखिए सेकंड है इस तरीके से, ठीक है। तो फिर फिर चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं और इसको हम बनाना शुरू करते हैं किस तरीके से इसको बनाएंगे, है ना। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं इस तरीके से हमने यहाँ पे पफ बना के कंप्लीट किया और देख सकते हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, fourteen बनाया ना, इस तरीके से हमें ट्वेंटी नाइन बनाने हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं आप लोग, तो फोर्टीन है। तो चलिए फिर इसको बनाते हैं इसी के ऊपर, जस्ट स्टार्टिंग से भी और एंड तक ऐसे ही बनेगा, ठीक है। तो इसमें ज़रा सा भी चेंज नहीं है, देखिए इस तरीके से। फिर इसमें धागे को इस तरीके से लेंगे, two three four five six seven eight nine ten, ten round लेंगे, है ना।
वन
और फिर यहाँ पे नॉट लगा करके एक पफ तैयार करेंगे, देखिए इस तरीके से। देख लिया आपने, इस तरीके से हमने एक पफ तैयार किया है। फिर ठीक है, फिर सेकंड पफ भी तैयार करेंगे। चलिए फिर देख लेते हैं इसको भी किस तरीके से तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से धागे को इस तरीके से टाइट करते हुए खींचना है और जो आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये देखिए। फिर नेक्स्ट वन चेन छोड़ के जो स्टार्टिंग वाला है ना, यहाँ पे देखिए डाल के यहाँ पे पफ बनाना है। देखिए ये सेकंड वाला, ये देखिए है ना, पूरा हमें कितना राउंड लेना है, टेन राउंड लेना है।
पफी बनाना चाहते ज़्यादा पफी
आप अगर चाहिए आपको तो आप कई राउंड ले लीजिएगा, टेन की जगह ट्वेंटी भी कर सकते हैं और फिफ्टीन भी कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल हमको अभी टेन ही बनाना है क्योंकि हम टेन का ही बना रहे हैं, ठीक है। देखिए इस तरीके से करते हुए टेन पफ हम बना लेते हैं, यानी टेन राउंड कर लेते हैं। और पफ हमें कितने बनाने हैं, ट्वेंटी नाइन, ये थर्ड रो वाली है, ठीक है। तो इसको इसी तरीके से बनाते हुए हमें कंप्लीट करना है, देख सकते हैं। अब यहाँ पे नॉट लगाएंगे, देखिए इस तरीके से। फिर एक चेन और लेंगे, धागे को थोड़ा सा खींचना है लंबा, जितना बड़ा आप पफ रख रहे हैं उतना बड़ा। और फिर नेक्स्ट वन चेन छोड़ के नेक्स्ट वाले में देखिए यहाँ पे इस तरीके से, यहाँ पे देखिए इस तरीके से जो इसका फर्स्ट वाला है, ये देखिए इसमें से डालते हुए फिर पफ बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए तो ये थर्ड वाला हम पफ बना रहे हैं। इसी तरीके से सारे पफ बना ले रहे हैं, या फिर आप छोटा रो बना रहे हैं या फिर बड़ी, है ना। तो इसी तरीके से सारे पफ बनाने हैं। तो हम फिर फ़िलहाल आपको पफ, ये ट्वेंटी नाइन पफ बना करके दिखा देते हैं, फिर दिखाते हैं आपको, ठीक है। इसी तरीके से सारे पफ बनेंगे, उसमें हमको पंखुड़ियाँ बनाती जानी, तो पंखुड़ियाँ हम बाद में आपके साथ पफ बना लेते हैं, उसके बाद से हम उसमें फिर पंखुड़ियों को ऐड करेंगे।
सारे शेयर करेंगे।
उसके बाद से फिर इसमें फ्लावर्स भी बनेंगे और फिर इसमें स्टिच करना है, बहुत सारा वर्क इसमें अभी कंप्लीट करना है, तो टाइम लगेगा इसको बनने में। फिलहाल अभी वन पार्ट टू पार्ट में करके आपके साथ हम इसको शेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं इस तरीके से नॉट लगा लिया हमने, ये एक और पफ बन गया, ठीक है। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमने इतना बनाया ना, थोड़ा और बना करके फिर दिखाते हैं।
देख सकते हैं आते हैं।
यहाँ पे हमने बना लिया है जो हम रो बना रहे थे इसकी, ठीक है। जो पफ हमने बनाया ट्वेंटी नाइन के देखिए हमने बना करके इसको कंप्लीट किया। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six twenty seven twenty eight twenty nine, यानी ट्वेंटी नाइन का ये थर्ड वाला रो हमने बना लिया, ठीक है। और ये सेकेंड वाली रो है, थोड़ी उससे कम है, अभी फोर्थ वाली रो हमें बनानी है, ठीक है, जो कि फिफ्टी की बनेगी।
फ़र्स्ट रो है और ये।
अभी इस तरीके से हमने इसको बना लिया है और आपको हमने दिखा भी दिया ये सारा कैसे बनेगा। फ्लावर में एक स्टिच करना था, वो भी हमने देखी इस तरीके से बताया आपको कि हमने इस तरीके से फ्लावर बना करके स्टिच करना है सारी पंखुड़ियों को बनाने के बाद। आज हमने आपके साथ पफ शेयर किया, इसी तरीके से सारा हमें पफ बना लेना है। पफ बनाने के बाद फिर हम पंखुड़ियों को बताएंगे किस तरीके से बनाना है और उसके बाद से फिर इसमें हम फ्लावर भी स्टिच करना बताएंगे। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। Video pasand आती है तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा एंड Bell 🔔 icon को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching, bye.